नमस्कार साथियों, Success Arrow यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज रीट को लेकर के जो बहुप्रतीक्षित फैसला या निर्णय होना था वो क्या है, आइए हम जानते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि आज दिन में एक ट्वीट किया था कि आज रीट भर्ती प्रबोधक प्रमोशन कंप्यूटर शिक्षक कैडर ट्रांसफर पॉलिसी के बारे में दोपहर 12:30 से लेकर अर्थात 12:30 से लेकर 2 बजे तक शिक्षा संकुल में अधिकारियों से चर्चा करने का कार्यक्रम है। गोविंद सिंह डोटासरा सहित अन्य जितने भी जो शिक्षाविद अधिकारी हैं उनको लेकर के आज जो एक मीटिंग, एक बैठक होनी थी, क्या उसमें निर्णय हुआ ये देखते हैं। सबसे पहले जो बात निकल कर के आई वो कुछ इस तरह से है कि जयपुर रीट शिक्षक भर्ती 2020 को लेकर खबर, 70-30 का वेटेज होता है रीट परीक्षा में, ऐसी जानकारी शिक्षा मंत्री डोटासरा ने अधिकारियों को दी कि अब तक रीट में ये होता है। तो शिक्षा मंत्री ने जब ये अपनी उस बैठक में और उस जानकारी में बताया कि 30% वाले वेटेज पर एक बार फिर से किया जाएगा मंथन, जल्द ही अधिकारियों द्वारा सौंपी जाएगी रिपोर्ट, उसके बाद सरकार ने निर्णय के बाद ही फैसला लिया जाएगा। तो ये इस जानकारी के बाद में ये देखें आप, रीट शिक्षक भर्ती 2020 को लेकर बड़ी खबर शिक्षक पत्रिका ग्रुप के माध्यम से कि 70-30 का वेटेज होता है रीट परीक्षा में, जो सभी को पता है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने दी बड़ी जानकारी, कहा 30% वाले वेटेज पर एक बार फिर से किया जाएगा मंथन। अब इसका मतलब क्या है, हम हमारा निर्णय या हम हमारा मंथन जो है वो बाद में बताएंगे, पहले अब तक की जो खबरें आ रही है उसे आप देखें। जल्द इसको लेकर अधिकारियों द्वारा सौंपी जाएगी रिपोर्ट, उसके बाद सरकार के निर्णय के बाद लिया जाएगा फैसला। साथ ही शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने अधिकारियों की बैठक में क्या बताया कि बैठक के बाद बोले शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा, रीट भर्ती कंप्यूटर शिक्षक कैडर शिक्षक तबादला नीति को लेकर बैठक में चर्चा हुई। आगामी सत्र में ड्रेस चेंज करने की फाइल को लेकर भी की गई चर्चा। आज की मीटिंग में 3-4 निर्णय लिए गए। कंप्यूटर शिक्षा के बारे में बैठक में लिया गया फैसला, अगले 2 दिन में पत्रावली भेजी जाएगी। मंजूरी के लिए हमारा निर्णय विभाग के स्तर पर करने के बाद 7 दिन में वित्त को भेजी जाएगी फाइल। अब ये बहुत बड़ी बात है कि 7 दिन में यदि वित्त को फाइल भेजी जाती है तो उसके बाद में बहुत जल्दी निर्णय हो जाता है। साथ ही उर्दू विषय को बंद करने की भ्रांतियां फैलाई जा रही थी, लेकिन स्पष्ट कर दूं कि उर्दू भाषा को नहीं किया जा रहा बंद। SC ST backlog को जल्द पूरा करने का निर्णय लिया गया। फैसला सरकारी स्कूलों में ड्रेस बदलने को लेकर कई बार उठ चुकी है मांग, अधिकारियों को इस संबंध में जारी कर दिए है निर्देश। जो भी पत्रावली होगी उसको जल्द अधिकारी मंथन कर सौंपेंगे विभाग को। NCERT का सिलेबस ही होगा रीट की परीक्षा। ये देखें एक बहुत बड़ी बात कि NCERT का जो सिलेबस है वही रीट की परीक्षा में होगा। रीट परीक्षा में होगा एक ही पेपर, जिससे बेरोजगारों को नहीं करना पड़े इंतजार। ये जो लाइन है जो सबसे अंत में, माफ़ कीजिएगा, ये जो लाइन है वो सबसे अंत में कि रीट का एक ही पेपर होगा, तो ये काफ़ी बड़ी बात है। नेक्स्ट देखते हैं, रीट भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू, विभाग जारी करेगा विज्ञप्ति, मुख्यमंत्री से मिली मंजूरी, लिया जाएगा एक ही पेपर, भर्ती में 30% का वेटेज होगा कम। अब ये 30% का वेटेज कम होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। इसका मतलब क्या होगा, पेपर एक ही होगा, और ये आप दिमाग से निकाल दें, जब एक ही पेपर होगा तो इसमें केवल एक ही पेपर के माध्यम से मेरिट नहीं बनाई जा सकती, इसमें बहुत भारी कानूनी दाव पेच है। इसलिए कितना ही वेटेज रखो, दूसरा वेटेज रखना होगा। दूसरा पेपर यदि नहीं करवाते हैं तो 10% वेटेज बीए का होने की संभावना पूरी पूरी है। ऐसे में आपके सामने 90-10 का जो आंकड़ा है वो हो सकता है। तो अब आप देखें आपको क्या करना है। 90% बहुत कुछ होता है, 10% से इतना अंतर नहीं पड़ेगा, और यदि अंतर पड़ता है तो उस अंतर को, उस गैप को आप रिटन एग्जाम में निकाल सकते हैं। इसलिए मित्रों, कमर कसने का समय आ चुका है, और कमर कसते हुए वैकेंसी आने के बाद, कोचिंग्स खुलने के बाद सभी लोग तैयारी करेंगे। इस समय जो तैयारी करेगा वो निश्चित ही आगे रहेगा। इसलिए आप लोगों को बनता है कि आप अभी से तैयारी शुरू करें, और जो लोग तैयारी जिन्होंने शुरू कर दी है या जिनकी तैयारी शुरू है वो अपनी नियमितता बनाए रखें और साथ ही वो अपनी गति और बढ़ा दें। धन्यवाद। शुभकामनाओं सहित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए आप हमारे इस चैनल को, Success Arrow YouTube channel. धन्यवाद।